हेलो दोस्तों, कैसे हो? तो दोस्तों आज के इस नए वीडियो में आप सबका स्वागत करता हूं। तो दोस्तों आज के इस नए वीडियो में लोग बात करने वाले हैं ओडीआई वर्ल्ड कप के नेक्स्ट मैच के बारे में, जो कि होने वाला है South Africa women versus Bangladesh women, इन दोनों टीमों के बीच में। दोस्तों ये मैच आज रात को थ्री थर्टी ए एम को स्टार्ट होगा। वेन्यू होने वाला है यूनिवर्सिटी ओवल ड्यूनेडिन। तो दोस्तों साउथ अफ्रीका के लिए ऑब्वियसली इंपॉर्टेंट मैच है। बांग्लादेश वैसे भी वीक टीम है, बट साउथ अफ्रीका के लिए इंपॉर्टेंट मैच है। अगर मतलब इनको जीतना पड़ेगा, क्योंकि ये वीक टीम्स के अगेंस्ट जितना जल्दी जीत जाएंगे उतना ही बेटर रहेगा क्वालिफाई होने के लिए सेमीफाइनल में। बिकॉज दो टीम्स तो मान के चलो कि ऑस्ट्रेलिया इंग्लैंड क्वालिफाई हो जाएगी, बट बाकी जो दो टीम्स हो वो कौन सी होगी? एक तो इंडिया रहेगी, second South Africa, third New Zealand. इन तीन टीम में से कोई तो दो टीम आपको क्वालिफाई होती हुई दिखने वाली है। तो जो team weak time weak team के अगेंस्ट जीत रही है उनके लिए बेनिफिट होता जाएगा, बिकॉज जो मैच अभी चल रहा है New Zealand versus West Indies, वहाँ पे मैच फंसा हुआ है न्यूजीलैंड के लिए। सात विकेट गिर चुके हैं, अभी भी फोर्टी प्लस रन बनाने बाकी है, तीन ही विकेट बाकी है। तो अगर न्यूजीलैंड वहाँ पे हार गई ना तो एक बड़ा अपसेट रहेगा न्यूजीलैंड के लिए, और इसका बेनिफिट होगा साउथ अफ्रीका को और इंडिया को। तो देख के चलना। फर्स्ट मैच हमारे लिए बहुत अच्छा ही जा रहा है, आपको पता ही है, ठीक है, तो वहाँ पे कोई वरी नहीं है। अब आगे बढ़ने से पहले सिंपल है Telegram Channel से जुड़ना, बिकॉज वहीं पे सारे Final Updates आपको रात को मिलेंगे। दो मैचेस होने वाले हैं एक डे पे, तो सारे अपडेट्स आपको Telegram Channel पे मिल जाएंगे। Telegram Channel की लिंक आपको कमेंट सेक्शन में फर्स्ट कमेंट पे मिल जाएगी। पिच रिपोर्ट की बात कर लेते हैं तो देखो वैसे बहुत ज़्यादा मैच यहाँ पे हुए नहीं है। लास्ट दो मैचेस 2021 में हुए थे यहाँ पे, तो यहाँ पे न्यूजीलैंड ने 192 बनाए, फिर इंग्लैंड 194 चेस कर लिया था, फिर इंग्लैंड ने 220 बनाए थे और न्यूजीलैंड ने 223 चेस कर लिया था। मैक्सिमम विकेट पेसर्स को मिली थी, सिर्फ स्पिनर्स को छः ही विकेट्स मिली थी। तो अच्छी बैटिंग विकेट थी जहाँ पे पेसर्स को हेल्प मिल रहा था, और मिडल ओवर्स में ऑब्वियसली स्पिनर्स अच्छा कर रहे थे। यही कुछ आप लोग यहाँ पे देख के चल सकते हो। बांग्लादेश स्पिनर्स पे ज़्यादा रिलाई करती है, तो थोड़ा सा ये भी देख के चलना। बांग्लादेश की बात कर लेते हैं तो obviously first ODI world cup खेल रहे हैं अपने पूरे हिस्ट्री का, ठीक है, तो ऑब्वियसली वो एक एक्साइटमेंट रहेगी। कुछ इस तरीके से इनका स्क्वाड है जिसमें से मुझे लगता है ये ग्यारह प्लेयर्स आपको मोस्ट लाइकली खेलते हुए दिखने चाहिए। अब इनमें ग्यारह अच्छे प्लेयर्स देखोगे तो इनकी कैप्टन है नाइगर सुल्ताना, जो विकेट कीपिंग भी करते हैं। एक तो शमीमा सुल्ताना विकेट कीपिंग करेगी या फिर नाइगर सुल्ताना विकेट कीपिंग करेगी, दोनों में से कोई एक करेगा, ठीक है। अब इनके अलावा रितु मोनी इनकी ऑलराउंडर है, और रुमाना अहमद इनकी बैटिंग ऑलराउंडर है, ये भी leg break spin bowling plus batting अच्छी कर लेती है। बॉलिंग सेक्शन में इनके पास है नाहिदा अख्तर, सलमान खतून, ये दोनों अच्छी स्पिनर्स है, और बॉलिंग पेस में जहानारा आलम है, थोड़ा देख के चलना। अब यहाँ पे देखो तो ओवरऑल आपको इनके वनडे स्टैट्स भी दिख जाएंगे, प्लस इनके प्रैक्टिस मैच जो इन्होंने दो प्रैक्टिस मैचेस खेले वो भी आपको यहाँ पे दिख जाएंगे, तो बिल्कुल मिस मत करो। तो शमीमा सुल्ताना 33 प्लस 18 बना के प्रैक्टिस मैच में, करियर का इनका 20 का एवरेज है, ज़्यादा मैचेस खेले नहीं, सिर्फ पाँच ही मैचेस खेले जिसमें हाईएस्ट स्कोर 53 है। मुर्शिदा खतून है, इन्होंने प्रैक्टिस मैच में वन और नाइन बनाया था, बाकी इनका 23 का करियर एवरेज है। फरगाना हक है जिन्होंने प्रैक्टिस मैच में 71 की पारी खेली थी, तो ये थोड़ा देख के चलोगे, और करियर में भी इनका 24 का एवरेज है और इन्होंने 41 मैचेस भी खेले, तो इनके पास एक्सपीरियंस भी अच्छा खासा है। नाइगर सुल्ताना है, प्रैक्टिस मैच में कुछ ज़्यादा नहीं कर पाई, बाकी करियर में इनका 22 का एवरेज है जिसमें 59 हाईएस्ट स्कोर है। विकेट कीपर बैटर है जो कैप्टनसी करेगी। रितु मोनी है, प्रैक्टिस मैचेस में चार विकेट्स निकाली, 19 प्लस 13 रन बनाई, तो यूटिलिटी प्लेयर है, वैसे करियर में सिर्फ पाँच ही विकेट्स है, तो ये भी नोट करके चलना। रुमाना अहमद है, ऑलराउंडर है। प्रैक्टिस मैच की बात करें तो 12 run plus one wicket, 30 run plus zero wicket, career में 26 का इनका बैटिंग एवरेज है, प्लस इनके नाम पे 45 विकेट्स इन 42 मैचेस, तो इंपॉर्टेंट प्लेयर ये रहेगी और क्वालिटी रहेगी। लता मंडल है, ये भी ऑलराउंडर है, थोड़ी बहुत बैटिंग थोड़ी बहुत बॉलिंग दे देती है। 24 मैचेस में 16 के एवरेज से रन बनाए हैं और 13 विकेट्स इनके नाम पे है। Salma Khatun right arm off break spinner है, प्रैक्टिस मैच में कोई विकेट नहीं मिला तो ये भी ठीक ठाक बैटिंग कर लेती है, प्लस 41 विकेट्स इनके नाम पे, तो मोस्टली आपको बॉलिंग से पॉइंट दे सकती है। नाहिदा अख्तर लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स है, प्रैक्टिस मैच में चार विकेट्स निकाल के आई है, करियर में 26 विकेट्स, एक इंपॉर्टेंट लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स स्पिनर रहेगी। Suraiya Azmi ने right arm medium, practice match में दो विकेट, करियर में सिर्फ दो विकेट अब तक निकाले हैं। जहानारा आलम एक ही प्रैक्टिस मैच खेली थी जहाँ पे एक भी विकेट नहीं था, बाकी पेस में इनके पास एक्सपीरियंस है, फोर्टी मैचेस में थर्टी एट विकेट्स है। बेंच पे फरिया थ्रिसना है, right arm off break spinner, practice match में तीन विकेट्स निकाली थी और दो विकेट्स अपने करियर में इन्होंने निकाली है। फाइमा खतून है, right arm leg break spinner है, एट विकेट से एटीन मैचेस में। शर्मिन अख्तर है, बैटर है, ओपनर है, वैसे हो सकता है आपको ओपन करते हुए दिख जाए, देख के चलना। और शोभाना मोस्त्री है, ऑलराउंडर है, वैसे तो अपने करियर में कोई विकेट अब तक इन्होंने नहीं निकाला है। तो दोस्तों इंपॉर्टेंट फॉर स्मॉल लीग तो रुमाना अहमद, रितु मोनी, ठीक है, ये दो प्लेयर्स, सलमा खतून और नाहिदा अख्तर, मुझे लगता है ये चार प्लेयर्स स्मॉल लीग के लिए बहुत इंपॉर्टेंट रहने वाली है। इनके अलावा अगर देखोगे तो नाइगर सुल्ताना और शमीमा सुल्ताना दोनों में से कोई एक, और बॉलिंग सेक्शन में जहानारा आलम, ठीक है। फर, फरगाना हक ने अच्छा अच्छे रन बनाए थे प्रैक्टिस मैच में, तो इनको आप लोग जीएल में रोटेट कर सकते हो। अब बात करते हैं साउथ अफ्रीका की, तो स्ट्रॉन्ग टीम है, कुछ इस तरीके से इनका 15 प्लस का स्क्वाड है। टीम की कैप्टन रहेंगी सुनील लूस, वाइस कैप्टन रहेंगी क्लॉय ट्रॉयन, ठीक है, बिकॉज इनकी जो मेन प्लेयर्स है डैन वैन निकक, वो इंजरी की वजह से अवेलेबल नहीं है पूरे टूर्नामेंट के लिए। सॉलिड टीम है, स्ट्रॉन्ग टीम है और जीतने के हाई चांसेस है किसको, इस मैच को जीतने के, ठीक है। अब देखो इनके मैंने ओवरऑल स्टैट्स आपके सामने रखे हैं। लिजेली रिसेंटली उन्होंने ज़्यादा कुछ क्रिकेट खेला नहीं है, तो ये थोड़ा देख के चलना। 38 इनका करियर है, बहुत ज़बरदस्त फॉर्म में थी जब ये खेल रही थी इंडिया के सामने, उसके बाद इंजरी की वजह से अवेलेबल नहीं थी। लॉरा वॉल्फर्ट है, ये ज़बरदस्त प्लेयर है, 44 इनका करियर एवरेज है। पिछले चार मैचेस देखो, इन्होंने recently South Africa sorry West Indies के अगेंस्ट वनडे सीरीज खेली थी और वहाँ पे अच्छे खासे रन बनाए थे। सुनील लूस टीम के कैप्टन भी है, कंसिस्टेंट है, विथ बैट विथ बॉल भी वन डाउन भी आती है, पूरे दस और बॉलिंग भी देगी, तो इंपॉर्टेंट प्लेयर रहेगी। लारा गुडॉल नंबर चार पर आती है, बहुत अच्छा इनका करियर नहीं रहा, सिर्फ 18 का ही एवरेज है। वो बॉलिंग वैसे ज़्यादा करती नहीं है, ठीक है, वैसे बॉलिंग करना जानती बट बॉलिंग कर नहीं रही। मिगनन डुप्रीज है, पिछले चार मैचेस में रन नहीं बने अगेंस्ट वेस्ट इंडीज, ये थोड़ा कंसर्न रहा था। बट जब इन्होंने बिग बैश लीग खेला था जस्ट बिफोर दैट सीरीज, बहुत अच्छे फॉर्म में रहती, ठीक है, तो फॉर्म पकड़ सकती बिकॉज एक्सपीरियंस की कोई कमी नहीं है। मरीजन कैप इनकी मेन ऑलराउंडर है, बैटिंग प्लस बॉलिंग दोनों सॉलिड देती है, बिल्कुल मिस मत करना। क्लॉय ट्रॉयन है, लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स है, राइट हैंड बैटर है, टीम की वाइस कैप्टन भी है, तो पूरे मैचेस खेलने के हाई चांसेस है। विकेट्स की बात करें तो कंसिस्टेंट विकेट टेकर नहीं है, 83 मैचेस में सिर्फ 38 विकेट्स, मतलब पर मैच एक विकेट का भी इनका एवरेज नहीं बनता, तो ये कंसर्न है। बैटिंग के साथ भी ऐसी कंसिस्टेंट बैटिंग परफॉर्मर भी नहीं है, तो ये भी नोट करके चलना। बट एक यूटिलिटी प्लेयर है जो थोड़ी बहुत बैटिंग थोड़ी बहुत बॉलिंग दे देती है। पिछले तीन चार मैचेस इनके अच्छे रहे थे वेस्ट इंडीज़ के सामने, तो फॉर्म वाइज ठीक लग रही है, ट्राइबल रहेगी ग्रैंड लीग में।
सिनोला जाप्टा है विकेट कीपर बैटर है, मोस्टली विकेट कीपिंग का इनका रोल रहता है, इससे ज़्यादा आप इनको कंसिडर मत करो। हाँ अगर बैटिंग मिली तो ठीक है। शबनीम इस्माइल इनकी मेन पेसर, आई थिंक बहुत ही बढ़िया पेसर है। अगर आप देखोगे तो पिछले चार मैचेस में दस विकेट्स निकाल के आई है, करियर में भी बहुत सारे विकेट्स है, इंपॉर्टेंट रहेगी। आया भोंगा खाका, इनका रिसेंट फॉर्म नेक्स्ट लेवल है, पिछले चार मैचेस में इन्होंने दस विकेट्स निकाली है, प्लस कंसिस्टेंट विकेट टेकर है और करियर में भी 96 विकेट्स निकाल चुकी है। मसाबड़ा क्लास राइट आर्म मीडियम है, इनके नाम पे तीन विकेट्स है पिछले दो मैचेस में। फिर बेंच पे टुमी सेकुकुने है, right arm fast medium, 21 matches में 20 विकेट। त्रिशा शेट्टी है विकेट कीपर बैटर, इनके पास बहुत सारा एक्सपीरियंस है, हो सकता है सिनोला जाप्टा के ऊपर त्रिशा शेट्टी खेले। तजमीन ब्रिट्स जब लिजेली अवेलेबल नहीं थी तो ये ओपन कर रही थी लॉरा वॉल्फर्ट के साथ और कुछ इंपॉर्टेंट पारियाँ खेली थी, वैसे करियर का ट्वेंटी फाइव का एवरेज है। और मलाबा है लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स, जिनके खेलने के मेरे हिसाब से चांसेस कम रहेंगे। अब दो प्रैक्टिस मैचेस भी खेले साउथ अफ्रीका ने, जहाँ पे लॉरा वॉल्फर्ट ने 83 की एक पारी खेली थी, तजमीन ब्रिट्स ने जीरो और थर्टीन बनाए थे, सुनील ने 86 प्लस वन विकेट, मिगनन डुप्रीज दोनों मैचेस में फ्लॉप थी। मरीजन कैप की बात करें दोनों मैचेस में विकेट्स नहीं मिले बट रन इन्होंने अच्छे खासे बनाए थे। क्लॉय ट्रॉइन एक विकेट मिला था, ट्वेंटी सेवन बनाए थे। Trisha Shetty five run eight run, ये मेरे सबसे खेल सकती है। शबनीम इस्माइल एक विकेट जीरो विकेट। आया बोंगा खाका देखो फिर से प्रैक्टिस मैच में तीन विकेट प्लस टू विकेट्स और Malaba zero wicket plus one wicket. Tumi Sekhukhune को कोई विकेट नहीं था, मसावड़ा क्लास को दो मैच में दो विकेट थी और लारा गुडॉल ने एटीन प्लस इलेवन की पारियाँ खेली थी। तो बनाते हैं स्मॉल लीग की टीम, ठीक है। ऑब्वियसली हम लोग साउथ अफ्रीका को फेवर करके चलेंगे। अब देखो नाइगर सुल्ताना और शमीमा सुल्ताना दोनों में से कोई एक विकेट कीपिंग करेगा और दोनों टॉप थ्री टॉप फोर में ही बैटिंग करते हैं। शमीमा सुल्ताना मोस्टली ओपन करती है, तो हमें टॉस के टाइम पे पता चलेगा एक्चुअली कौन विकेट कीपिंग कर रहा है। अभी के लिए हम लोग नाइगर सुल्ताना को ही प्रेफर करते हैं, बट अगर शमीमा सुल्ताना विकेट कीपिंग करेगी तो मैं शमीमा सुल्ताना को प्रेफर कर लूँगा, ठीक है। बाकी त्रिशा शेट्टी और झापटा दोनों भी जो भी खेलेगा बहुत नीचे बैटिंग करता है तो मैं रिकमेंड नहीं करूँगा। चलते बैटिंग सेक्शन में, लॉरा वॉल्फर्ट, लिजली दोनों ओपनर्स है, दोनों सॉलिड है, दोनों कंसिस्टेंट है, दोनों लंबी पारियाँ खेलती है, दोनों को हम लोग टीम में रख लेते हैं। फिर उसके बाद अगर देखोगे तो फरगाना हक है, इन्होंने प्रैक्टिस मैच में 90 आई थिंक 71 की पारी भी खेली थी, देख के चलोगे। शर्मिन अख्तर अगर खेलती तो ओपन कर सकती है। मिगनन डुपरी नंबर पाँच नंबर छः पे आएगी। आ, बाकी अगर देखोगे तो यहाँ पे स्टेन ये आई थिंक रिजर्व प्लेयर है। तजमीन ब्रिट्स के थोड़े खेलने के चांसेस कम है। लारा गुडॉल नंबर चार पे आएगी और शोभना मोस्टी के थोड़े खेलने के चांसेस कम है। ये दोनों बैटर्स अभी के लिए हम लोगों ने प्रेफर कर लिया। अभी चलते ऑलराउंडर सेक्शन में, मरीजन कैप को लिया, ठीक है, सुनील उसको ले लेते, दोनों मेन ऑलराउंडर से दोनों को अपने लोगों ने टीम में रख लिया। फिर उसका सलमा खतून फ्रॉम बांग्लादेश, अच्छी प्लेयर है, बैटिंग प्लस बॉलिंग दोनों देती है। Same for Ruhana Ahmed, batting plus right arm leg break spin bowling दे देती है, तो इन दोनों को मैंने प्रेफर कर लिया। आप चाहो तो रुहाना अहमद के जगह पे क्लॉय ट्रॉइन को भी ले सकते हो। इवन लारा मंडल आपको Lata Mondal sorry batting plus bowling दोनों दे सकती है, बट मैं यहाँ पे रुहाना अहमद के साथ जाऊँगा बिकॉज बहुत सारा एक्सपीरियंस है, right arm leg break spinner है, थोड़ी बहुत बैटिंग कर लेगी। सलमा खतून बैटिंग प्लस बॉलिंग दोनों देती है, तो इन दो चारों को मैंने प्रेफर कर लिया। अब चलते बॉलिंग सेक्शन में, आया भूँगा खाका, शबनम इस्माइल, ये दो ऐसी प्लेयर्स है जिनके बिना मैं जाना नहीं वाला। ये आपकी गेम चेंजर बन सकती है अगर साउथ अफ्रीका की पहली बॉलिंग है, इनको ग्रैंड लीग में कैप्टन वाइस कैप्टन आप लोग ट्राई कर सकते हो। अब हमें लेने हैं और दो प्लेयर्स, एक बांग्लादेश और एक साउथ अफ्रीकन प्लेयर।
रितु मोनी ले सकते हो, बैटिंग प्लस बॉलिंग दोनों दे सकती है, थोड़ा ऊपर भी बैटिंग कर सकती है नंबर पाँच नंबर छः पे और बॉलिंग कर सकती है, ठीक है। वैसे करियर में सिर्फ पाँच विकेट्स है। या फिर नाहिदा अख्तर ले लो जो left arm orthodox spin bowling करेगी, स्पिनर है तो ऑब्वियसली अच्छा करेगी, सामने राइट हैंड बैटर्स रहेंगे, बट मुझे नहीं लगता बहुत सारा हेल्प इनको पिच से मिलने वाला है। तो आप चाहो तो रितु मोनी को प्रेफर कर सकते हो जो राइट आर्म मीडियम है और बैटिंग दे कर सकती है, ठीक है। जहानारा आलम ले सकते हो एक्सपीरियंस के साथ, अगर आप जाना है जाना चाहते हो तो Jahanara Alam is also very good choice, आप इनके साथ भी जा सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। बट क्या दिक्कत है पता है, अगर आप यहाँ पे बांग्लादेश की कोई एक बॉलर ले लेते हो, रितु मोनी को ले लेते हो मान लो, तो फिर आपको एक बैटर लेना है जो फिर साउथ अफ्रीकन बैटर लेना पड़ेगा, ठीक है। तो फिर वहाँ पे फिर आपको क्या इशू आएगा, मिग्नन डुप्रीज के साथ जाना पड़ेगा, जो हो सकता है कि इनको बैटिंग ही ना मिले, ये चीज़ हो सकती है। तो मैं क्या कर रहा हूँ पता है, यहाँ पे मैं ना रितु मोनी को ले रहा हूँ, ना ही ना ही नाहिदा अख्तर को भी नहीं, जहानारा आलम को भी नहीं, मैं मसडा क्लास को ले रहा हूँ। उसका रीज़न क्या है, फिर मैं बैटिंग सेक्शन में यहाँ पे मैं फरहाना हक को एक्चुअली मुझे लेना था, बट मेरे पास अभी क्रेडिट्स नहीं बच रहे, मुझे आधा क्रेडिट का प्रॉब्लम आ रहा है, तो ये इशू आने वाला है। द रीज़न हमें क्या करना पड़ेगा, वही मजबूरी में हमें क्या करना पड़ेगा, मसडा क्लास को ड्रॉप करके या फिर रितु मोनी को प्रेफर कर रहा हूँ, और यहाँ पे बैटिंग सेक्शन में अभी के लिए हम लोग क्या कर रहे हैं, यहाँ पे बिगनन मिगनन डुफ्रीज को ले रहे हैं, या फिर हम लोग क्या करेंगे लारा गुडॉल को ले लेंगे, ऐसा कुछ हम लोग चेंज कर लेंगे, बट अभी के लिए डिप्रोज मिगनन डुफ्रीज को लेते हैं। और गाइस कुछ इस तरीके से बनती है हमारी टीम, ठीक है। और हाँ गाइस, अगर शमीमा सुल्ताना विकेट कीपिंग करती है ना तो आधा क्रेडिट हमारा यहाँ पे सेव हो जाएगा, एंड फिर हम लोग क्या कर पाएंगे, मिग्नन डुप्रीज के जगह पे या फिर फरगन हक को ले पाएंगे, और फिर बॉलिंग सेक्शन में रितु मोनी के जगह पे मसाडा का क्लास को ले पाएंगे। तो कुछ इस तरीके से हम लोग टीम बना पाएंगे, ठीक है। तो ये हमें देखना पड़ेगा कि टॉस के टाइम पे एक्चुअली विकेट कीपिंग कौन कर रहा है। अभी के लिए हम लोग यही टीम रख लेते हैं, बट टॉस के टाइम पे अगर नाइगर सुल्ताना विकेट कीपिंग करेगी तो मोस्ट लाइकली मैं नाइगर सुल्ताना को मेरी टीम में लेने की कोशिश करूँगा, जो टीम ऑलरेडी मैं आपको पहले बता चुका हूँ। राइट now इस टीम के साथ कंटिन्यू करते हैं। अब यहाँ पे देखो वन टू थ्री ये आपके टॉप थ्री हो गए, मर्जन कैप आपके नंबर छः पे आएगी, बट मोस्टली बॉलिंग से पॉइंट देगी, बट ये टॉप थ्री मोस्टली रन बना सकते हैं। तो इन तीनों को हम लोगों ने प्रेफर कर लिया और सारे बॉलर्स हम लोगों ने प्रेफर कर लिए साउथ अफ्रीका के, तो ये अच्छी बात हो गई। प्लस अगर देखो बांग्लादेश के दोनों मेन ऑलराउंडर्स को हम लोगों ने रख लिया, फरगाना हक ने रिसेंटली रन बनाए थे तो उन्होंने उनको रख लिया, और शमीमा सुल्ताना और जो भी विकेट कीपिंग करेगी उनको हम लोग टीम में प्रेफर कर लेंगे। अब बात आती है कैप्टन वाइस कैप्टन से की, तो पब्लिक मोस्टली प्रेफर करेगी इन दोनों को ही, ठीक है, because Sune Luus batting plus bowling दोनों देगी, Marizanne Kapp batting plus bowling दोनों देगी, तो मैक्सिमम पब्लिक इन दोनों को ही प्रेफर करेगी। आप यही कर सकते हो, इन दोनों को कैप्टन वाइस कैप्टन से देख के चल सकते हो। और एक चीज़ आया होगा खाका, शबनिम इस्माइल, ये दोनों को ग्रैंड लीग में captain vice captain definitely try करना, वॉल्फर्ट और लिजली इन दोनों को भी डेफिनेटली ट्राई करना। तो ये कुछ छः प्लेयर्स हैं जिनको आप लोग grand league captain vice captain से रोटेट करो, जो आपके लिए ग्रैंड लीग में अच्छा कर सकते हैं, ठीक है। ये थोड़ा देख के चलना, बिकॉज सामने वाली टीम बांग्लादेश थोड़ी सी वीक है, तो obviously South African batters, bowlers, top three batters, सारे ऑलराउंडर्स, उनके मेन बॉलर्स को कैप्टन वाइस कैप्टन करो और बाकी प्लेयर्स को रोटेट करो, ठीक है। तो आपके लिए ग्रैंड लीग आ सकती है, तो ग्रैंड लीग को खेलना जरूर, बिकॉज वुमेंस क्रिकेट में ग्रैंड लीग अच्छी जाती है। दोस्तों ये बनती माई इलेवन सर्कल की टीम। यहाँ पे क्या चेंज किया, यहाँ पे मैंने फरगाना हक को ड्रॉप करके रितु मोनी को रख लिया, जो बैटिंग प्लस बॉलिंग दोनों दे देती है, तो कहीं ना कहीं एक एडवांटेज बन जाता है, एक बैलेंस बन जाता है, तो इसी वजह से मैंने इनको प्रेफर कर लिया। कैप्टन वाइस कैप्टन के सजेशन मेरे वही रहेंगे, बाकी लॉरा वालफोर्ट, लिजली ये भी solid small league captain vice captain है, आप इनको भी ट्राई कर सकते हो। Final Updates के लिए Telegram Channel से जुड़ना, Telegram Channel की लिंक आपको कमेंट सेक्शन में फर्स्ट कमेंट में मिल जाएगी। Thank you so much guys for watching.